Welcome to Network Kings.
So today we are discussing open shortest path first. तो OSPF एक Routing Protocol है और जैसे कि रिप और EIGRP है वैसे ही इसका भी कॉन्फ़िगरेशन है, बट इसमें थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन से पहले इसमें थ्योरी पढ़ेंगे हम क्या होगा। तो सबसे पहले OSPF stands for open shortest path first. OSPF stand for open shortest path first. और ये एक किन्होंने बनाया था, ये एक साइंटिस्ट थे Dijkstra's Algorithm. तो Dijkstra ने एक एल्गोरिथम बनाया था जिसको नाम यही दिया था Dijkstra's Algorithm. तो Dijkstra's Algorithm भी बोलते हैं और इसे बोलते हैं शॉर्टेस्ट पाथ फर्स्ट। बट इसका नाम शॉर्टेस्ट पाथ फर्स्ट है यानी, बट वो एक्चुअल में शॉर्टेस्ट पाथ नहीं देखता, वो कौन देखता है, रिप। तो सबसे पहले एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल, it means अगर आपका कोई भी Cisco का Router है, जूनिपर का Router है, कोई भी कंपनी का Router है, तो आप उस पर OSPF कर सकते हो। अगर इधर Cisco का Router है, इधर किसी और कंपनी का Router है, तो आप इन दोनों को कॉन्फ़िगर करके OSPF बना सकते हो इस पे। So it is a link state protocol. Link state में जैसे अभी एक वीडियो है हमारा, उसमें मैंने बताया हुआ कि तीन एक हमारे प्रोटोकॉल्स होते हैं। सबसे पहले आपके होते हैं डिस्टेंस वेक्टर, फिर होते हैं हमारे लिंक स्टेट, फिर होते हैं हमारे हाइब्रिड। तो डिस्टेंस वेक्टर में आपका रिपा आ जाता है version one, version two, link state में OSPF आ जाता है, हाइब्रिड में EIGRP आ जाता है। तो लिंक स्टेट क्या होता है, तो ये थोड़ी थोड़ी देर बाद एक दूसरे को हेलो पैकेट्स भेजते हैं। हाइब्रिड जब हम EIGRP करेंगे या कर लिया जिसने भी, तो उसमें हेलो कॉन्सेप्ट्स होता है। तो OSPF में सबसे पहले, तो OSPF में पहले हेलो कॉन्सेप्ट्स आया था। तो जैसे एक दो, दो Router पे OSPF चल रहा है तो इसका टाइमिंग होता है टेन सेकेंड्स, इसका हेलो टाइमर कितना होता है टेन सेकेंड्स, और EIGRP का होता है फाइव सेकेंड्स। तो EIGRP से स्लाइटली फास्टर है, बट EIGRP इसलिए यूज नहीं होता था पहले ज़्यादा, वो Cisco प्रोप्राइटरी नहीं था पहले, बट ये बहुत टाइम से स्टैंडर्ड ही है, ये बना ही स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है रिप और ई OSPF। तो ये दस सेकंड के बाद इसको हेलो भेजेगा, ये इसको दस सेकंड के बाद हेलो भेजेगा। अगर कोई फोर्टी सेकंड्स तक हेलो नहीं भेजेगा, इसका होल्ड डाउन टाइमर क्या होता है, होल्ड डाउन is forty second. अगर कोई फोर्टी सेकंड्स तक रिप्लाई नहीं करेगा तो उसको डाउन कर देगा, नेबर से, नेबर टेबल से हटा देगा। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज देखो क्या है, अनलिमिटेड राउटर्स लगा सकते हो, जितने मर्जी Router लगाओ, कभी भी नेटवर्क में कोई लिमिटेशन नहीं है। रिप के अंदर कितने होते हैं सोलह Router, EIGRP के केस में दो सौ पचपन Router, बट OSPF में कितने भी राउटर्स, तो बहुत बड़े कंपनीज के नेटवर्क्स हैं वो सारे OSPF पे ही चलते हैं।
तो मैट्रिक इसका कॉस्ट है, जैसे मैट्रिक रिप का क्या था आपका हॉप काउंट किया, ओके दिस इज 100 एमबीपीएस और दूसरा लिंक 10 एमबीपीएस है, तो ऑब्वियसली जिसका ज्यादा जो बड़ा लिंक होगा ना उसकी कॉस्ट कम लगाएगा, तो जिसकी कॉस्ट कम होगी उसकी मैट्रिक क्या होगी, अच्छी होगी। एडी वैल्यू क्या होगी, 110, एडी वैल्यू एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टेंस। तो यानी EIGRP की 90 होती है, OSPF की आपकी 110 और रिप की है 120। तो OSPF is better than EIGR, sorry RIP, but EIGRP is better than OSPF, तभी उसको एडी वैल्यू 90 मिला। तो इसको मिला है OSPF को 110। बट ये है कि इसका भी कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो EIGRP से भी अच्छे हैं। एक तो ये अनलिमिटेड राउटर्स लगा सकते हो और दूसरा ये स्टैंडर्ड है और बहुत टाइम से स्टैंडर्ड है, सारे राउटर्स कंपनी सपोर्ट करती हैं इसको। सबनेटिंग सपोर्ट करता है ये और इक्वल लोड बैलेंसिंग करता है, वही कि एक पैकेट उधर से ट्रैफिक सेंड किया, एक उधर से सेंड किया। और इसमें एक कॉन्सेप्ट है एरिया का, इसका है ना इसमें थोड़ा सा डिजाइन है ना जो उसका वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है समझना, तो मतलब इतना कॉम्प्लेक्स भी नहीं है तो आप इजीली समझ जाओगे। देखो क्या कि अगर कोई भी आपका Router एरिया, इसमें ना एरियाज होते हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा एरियाज क्यों बनाए गए थे, बट अभी एरियाज बनाए गए इसलिए कि मान लो अगर आपके पास 4-5 Router इधर कनेक्टेड है तो आपने एक एरिया बना दिया एरिया 1, ठीक है, तो ऐसी एक एरिया इधर बना दिया एरिया 2, इधर भी राउटर्स कनेक्टेड है, ठीक है, इधर एक एरिया 3 है। अब कोई भी एरिया होता है ना तो उसे एरिया 0 से कनेक्ट होना पड़ता है। एरिया 0 को बैकबोन बोलते हैं इसमें, एरिया 0 इज बैकबोन. जैसे हमारा बॉडी पार्ट सारा बैकबोन से कनेक्टेड होता है, हाथ पैर, तो वैसे ही एक तरह से कोई भी एक तरह से ये मेन है, एक तरह से ये हेड ब्रांच है। For example you can say एक तरह से सर्वर की तरह काम करेगा। कोई भी एरियाज होंगे, एरिया 1 2 3, कितने मर्जी एरियाज बनाओ, अराउंड मिलियंस ऑफ एरियाज आप बना सकते हो OSPF में। तो आप क्वेश्चन मार्क लगा के देख लेना OSPF में कितने एरियाज बना सकते हो। तो OSPF का ये कंडीशन है कि अगर आप कोई भी एरिया बना रहे हो, एरिया 1 को 2 से डायरेक्टली नहीं कनेक्ट कर सकते, दे कैन नॉट कम्युनिकेट, उनको एरिया 0 से होके ही जाना पड़ेगा। Area 0 is like bridge between 3 cities you can say. अगर ये फॉर एग्जांपल 3 सिटीज हैं, फॉर एग्जांपल ए बी और सी सिटी है, और इन तीनों सिटी एक तरह से सी में है, और ये अगर आपस में इन्होंने जाना है तो ये इधर कोई बड़ा आइलैंड है समथिंग जो आपस में तीनों से कनेक्टेड है फॉर एग्जांपल। तो आप कुछ भी एग्जांपल ले सकते हो, मीन्स कि कहीं पे भी जाना है एरिया 0 होके जाना पड़ेगा। जैसे हमारे इंडिया में स्टेट्स होती हैं, जैसे अगर आपको जम्मू जाना है तो आपको हरियाणा पंजाब क्रॉस करना ही पड़ेगा, तो आप डायरेक्ट, डायरेक्टली नहीं जा सकते।
तो ये चीज है कि एक चीज को कवर करना ही पड़ेगा, एरिया जीरो के, के थ्रू होके जाना ही पड़ेगा। It's like at area zero is backbone. तो यही मैंने अभी आपको बताया, इसको दोबारा से देख लेते हैं कि all the area must have area connected to area zero, और हमेशा एरिया जीरो होना चाहिए नेटवर्क में, नहीं तो आपका नेटवर्क नहीं चलेगा। All the areas must connect to area zero, जितने भी एरियाज हैं एरिया वन, एरिया टू, एरिया थ्री, अगर आपस में कनेक्ट होना चाहते हैं तो किसके साथ कनेक्ट होंगे, पहले एरिया जीरो के से। और एरिया जीरो का मतलब क्या है यहाँ पे इस कंडीशन में कि कोई भी Router है अगर वो एरिया जीरो के किसी भी Router से कनेक्ट हो जाता है, ये देखो ये वाला Router, ये वाला जो Router दिख रहा है आपको, ये वाला, ये जो होता है ये एरिया वन में भी है, एरिया जीरो में भी है, ठीक है। इन राउटर्स को एबीआर बोलते हैं, एरिया बॉर्डर Router, क्योंकि जो मल्टीपल एरियाज में होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, एरिया बॉर्डर Router. अब ये Router भी एरिया बॉर्डर Router है क्योंकि इस पे जीरो भी है एरिया और इस पे एरिया टू भी है, इस पे एरिया थ्री भी है और इस पे एरिया जीरो भी है इस वाले Router पे। तो ये जो तीनों आपको दिख रहे हैं ये वाले, ये एरिया बॉर्डर राउटर्स हैं। और ये डिस्टेंस वेक्टर से अच्छा है, ऑथेंटिकेशन सपोर्ट करता है। मल्टीकास्ट एड्रेस इसका क्या है, two two four zero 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 five. एक और होता है, दो होते हैं इसके मल्टीकास्ट, two two four zero zero five और two two four zero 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 six. Faster convergence है इसका मतलब कोई भी डाउन होता है तो बैकअप पाथ, कन्वर्जेंस का मतलब क्या होता है, अगर एक पाथ आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचा रहा है और अगर आपका दूसरा रास्ता भी है और अगर प्राइमरी फेल हो जाता है तो कितना टाइम लगेगा उसको स्विच होके दूसरे रास्ते से जाने में, उसको बोलते हैं कन्वर्जेंस। तो इसका कन्वर्जेंस फास्ट है कि अगर प्राइमरी डाउन होता है वो एक सेकंड में ही within a fraction of seconds वो मूव हो जाएगा दूसरे रास्ते पे। इसका हेलो पैकेट कितना था, टेन सेकंड्स। और ट्रिगर्ड अपडेट्स हैं इसमें, मतलब कोई भी नेटवर्क चेंज होता है, ऐड होता है, उसी टाइम अपडेट जाता है, ठीक है। तो ये था OSPF का थ्योरी। इसके बाद कुछ और करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी मैं बेसिक कॉन्फ़िगरेशन बता रहा हूँ, इसके बाद वाली वीडियो में।